Good morning dear aspirants, happy Basant Panchami to all of you. जैसा कि हमने THE HINDU ANALYSIS का एक वीडियो अपलोड किया था और काफ़ी एस्पिरेंट्स ने अपने कमेंट लिखे और अपना रिस्पांस दिया, जो जो कि काफ़ी उत्साहजनक रहा है। तो उसी को कंटिन्यू करते हुए आज हम 5 फरवरी 2022 का THE HINDU ANALYSIS करने जा रहे हैं, जिसको शुरू करने के पहले हम कोट का इंस्पिरेशनल उदाहरण प्रस्तुत करते हैं। तो आज का जो कोट है वो ये है कि if you want to lift yourself, lift up someone else. यदि लाइफ में खुद पे खुद आगे बढ़ना चाहते हैं, यदि हम चाहते हैं कि समाज में हम ऊंचाइयों को ऊंचाइयों पर पहुंचें, तो इसको पाने के लिए हमें दूसरों को ऊंचाइयों पर पहुंचाना पड़ेगा, क्योंकि इंसान जो समाज में रहता है वो एज अ कम्युनिटी सर्वाइव करता है। जब हम परस्पर कोऑपरेट और कोलैबोरेट करके रहेंगे तो हम एक दूसरे के अपोज न होकर के सहायक बनेंगे, जो कि हमारे मार्ग को प्रशस्त करने में सहायता करेगा। तो इस कोट का लर्निंग ये है कि without being jealous we have to assist other candidates who come in the way. So on the time when we will have the need of others, surely they will assist us. अब इससे क्या है कि माइंड का अलाइनमेंट और पीसफुल माइंड रखने के लिए इसमें बहुत हेल्प मिलती है। तो जैसा कि हम THE HINDU को मेन टॉपिक शुरुआत करने से पहले हम डेली मीनिंग्स का अध्ययन करते हैं, तो आज कोई आज की जो मीनिंग ली गई है वो मुख्यतः ये है। तो फर्स्ट मीनिंग है जो वो ये है कि अनवील, जो ये मीनिंग लिया गया है वो मुख्यतः आज, आज मोदी जी जो है आंध्र प्रदेश जाने वाले हैं। So Modi ji unveil the one twenty two hundred and sixteen feet tall statue of Shri Ramanujacharya. तो अनवील का मतलब होता है to, to show something first time, किसी चीज को प्रदर्शित करना। Second meaning is memorandum.
We come across generally this meaning, ये हिंदू में बहुत बार आती है। तो मेमोरेंडम होता है रिटन डॉक्यूमेंट। अब रिटन डॉक्यूमेंट किसी भी पॉलिटिकल पा-, पार्टी का मेमोरेंडम हो सकता है, तो जनरली इस टर्म के संपर्क में अपन आते हैं। तो इसका मतलब होता है रिटन डॉक्यूमेंट। एक्चुअली जो ये आया हुआ है, ये वर्ड ये आया हुआ है villagers resist sanctuary tag for language habitat में। Actually villagers, group of villagers, villagers represented the memorandum to the officers. उन्होंने ये बात कही है कि इस सेंचुरी को एज ए कम्युनिटी रिजर्व रहने दिया जाए। और नेक्स्ट मीनिंग है वो ये है inspection. It is very easy meaning. Generally we listen one word inspector in every police station. So inspector word has been derived from the inspection. Inspection means careful examination, किसी भी चीज का एग्जामिनेशन करना। Next meaning is exude, strongly openly display. अब जो ये आया है, ये जो मोदी जी स्टैचू अनवील करने वाले हैं 216 फीट की श्री रामानुजाचार्य जी भक्ति संत, तो उसमें जो चीफ सेक्रेटरी हैं वहाँ के आंध्र प्रदेश के, उसमें ये स्टेटमेंट, स्टेटमेंट हिंदू में लिखकर आया है कि chief secretary exude confidence about the security. Exude means strongly openly display. उन्होंने ये विश्वास जताया है कि जो सिक्योरिटी है वो अच्छे तरीके से की गई है। तो आइए शुरुआत करते हैं आज के टॉपिक्स की। तो फर्स्ट टॉपिक जो है एडिटोरियल का आज हमने लिया है। इसमें mainly our honourable supreme court, उन्होंने जजमेंट दिया है रिजर्वेशन के ऊपर। तो हेडिंग के तौर पर आया हुआ है एडिटोरियल में interrogating the false merit reservation policy. अब जो merit versus, merit versus backwardness का जो ये डिबेट चलती थी, इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने अपना जजमेंट दिया है। इसका अध्ययन करेंगे अभी डिटेल में। Next topic is Modi to unveil the two thousand two hundred and sixteen feet tall statue of Shri Ramanujacharya. तो जो ये है अपने first paper art and culture के पर्सपेक्टिव से श्री रामानुज, रामानुजाचार्य जी एज अ भक्ति संत बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, तो इनका कंट्रीब्यूशन पढ़ेंगे। थर्ड टॉपिक है twenty second law commission. Kiren Rijiju ji ने बोला है कि जो ट्वेंटी सेकेंड लॉ कमीशन है उसका जो मैंडेट होगा वो ये होगा यूनिफॉर्म सिविल कोड पे काम करना। तो we will understand the aspects of civil code. Next topic is villagers resist sanctuary tag for langur habitat. अब जो लंगूर एनिमल है इसके बारे में अपन पढ़ेंगे, ये एनवायरनमेंट का टॉपिक है as a endangered animal.
तो आइए सबसे पहले शुरुआत करते हैं फर्स्ट टॉपिक की, जो कि अवर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट दिया है। एक्चुअली ये जजमेंट किस बात के ऊपर दिया गया है? अभी जब नीट के एग्ज़ाम हुए थे तो नीट के एग्ज़ाम होने के बाद केंद्र सरकार ने एक प्रस्ताव रखा था कि इसमें से ओबीसी को 15 percent all India quota seats में रिजर्वेशन दिया जाना चाहिए। तो इसके अगेंस्ट में जो जनरल कैंडिडेट्स थे उन्होंने रिट पिटीशन फाइल की कोर्ट में। तो कोर्ट में थ्रू द रिट पिटीशन ये फाइल किया गया कि इसमें जो है यदि रिजर्वेशन दिया जाएगा तो क्योंकि ये बहुत ही साइंटिफिक जॉब है, डॉक्टर्स की जॉब, तो इसमें क्या है मेरिटोक्रेसी घटेगी। तो इसके संदर्भ में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट दिया है। तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने जो है, जो ये डिबेट चलती थी कि merit versus merit versus merit versus reservation, merit versus reservation, कि मेरिटोक्रेसी को बढ़ावा दिया जाए या रिजर्वेशन के थ्रू इक्वालिटी को, तो किन बातों को ध्यान में रखा जाए। यदि अपन रिजर्वेशन, यदि रिजर्वेशन पॉलिसी का एनालिसिस या रिजर्वेशन पॉलिसी को प्रमोट किया जाता है तो कहीं ना कहीं मेरिट जो है थोड़ा सी डाउन होती है। यदि मेरिट का किया जाता है तो जो समाज में स्ट्रक्चरल, जो समाज में स्ट्रक्चरल, जो समाज में स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम है और जो कि, जो कि हमारे संविधान का मैंडेट है, bringing the equality in society, तो ये पर्पस जो है डिफीट होता है यदि मेरिटोक्रेसी को बढ़ावा दिया जाता है। तो इसको, इन दोनों के बीच जो डिबेट है इसमें से सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट किया है कि reservation is for most important. Reservation क्यों इंपॉर्टेंट जरूरी है? क्योंकि जो मेरिटोक्रेसी है उन्होंने एक तथ्य भी दिया है। जज साहब जो डी वाई चंद्रचूड़ साहब हैं उन्होंने एक तथ्य भी दिया है कि जो मेरिटोक्रेसी है वो रिसोर्स, रिसोर्स और इन रिसोर्स और सिचुएशनल एंड कंडीशनल पर्सपेक्टिव पे डिपेंड करती है। यदि किसी व्यक्ति को एक अच्छे स्कूल में पढ़ाया जाए और एक अच्छी फैमिली में रखा जाए, ऑब्वियस वो मेरिटोक्रेसी उसके बनने के बहुत चांसेस हैं और उस पर लॉट ऑफ रिसोर्सेस इन्वेस्ट किए जाएं।
सेम टाइम जो ऑलरेडी बैकवर्ड हैं, जो ऑलरेडी पिछड़े हुए हैं समाज में, structural structural in the sense कि जो हिस्टोरिकल टाइम से due to caste due to caste distinctions उनके जो जॉब थे, उनके जो व्यवसाय थे, उनकी वजह से वो आगे नहीं बढ़ पाए, समाज में इक्वालिटी नहीं पा पाए हैं, तो उनके ऊपर ये मेरिट का कंसेप्ट लागू नहीं किया जा सकता, क्योंकि उनको ऑलरेडी बैकवर्ड तरीके से समाज में समाज में जो है ऐतिहासिक कारणों से उनको पीछे रखा गया है। तो इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि ये रिजर्वेशन देने के लिए एज अ प्रिविलेज कि ये मैं जो जिसके पास रिसोर्स है वो प्रिविलेज प्रिविलेज्ड पर्सन है, या फिर सरकमस्टांसेस या कंडीशंस के कारण रिजर्वेशन को निगेट नहीं किया जा सकता, because reservation जो है बैरियर्स को तोड़ेगा, जो स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम्स है समाज में उनको ख़त्म करेगा। तो ये था इसका सारांश। अब इसका उपयोग कहाँ कहाँ होगा, तो जो ये सुप्रीम कोर्ट जज, जजमेंट आया है इसका उपयोग मेनली पॉलिसी मेकिंग में और एज आ कोर्ट के रूलिंग्स में इसका आने वाले समय में काफ़ी अच्छा प्रभाव पड़ेगा। आइए अब नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है, मोदी जी आज विजिट करने वाले हैं आंध्र प्रदेश। तो वहाँ पे जो भक्ति संत हुए थे इलेवेंथ सेंचुरी के, श्री रामानुजाचार्य जी, श्री रामानुजाचार्य जी की स्टैचू जो कि 216 फीट की बनाई गई है, इसका जो है अनावरण करने वाले हैं। अब इसमें श्री रामानुजाचार्य जी, ये यूपीएससी के पर्सपेक्टिव से क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो फर्स्ट पेपर में है art and culture and literature, तो इसमें भक्ति मूवमेंट का बहुत बड़ा सिलेबस में जिक्र किया गया है। तो इसमें भक्ति मूवमेंट में, स्पेशली इन भक्ति मूवमेंट में श्री रामानुजाचार्य जी ने वैष्णविज्म का कंसेप्ट दिया विद इन द हिंदुइज्म। तो वैष्णविज्म को कंसेप्ट देते हुए उन्होंने विशिष्ट द्वैतवाद की बात की। तो श्री रामा श्री रामानुजाचार्य जी का जो विशिष्ट द्वैतवाद था उसमें मेनली ये बताया गया है कि जो आत्मन, आत्मन जिसको सोल कहते हैं, आत्मन और सोल प्लस ब्राह्मण, बी आर ए एच ब्राह्मण, आत्मन और सोल, आत्मन, सोल और ब्राह्मण क्या है? टू डिफरेंट एंटिटी है। ब्राह्मण क्या होता है? मेटाफिजिकल एस्पेक्ट्स, जो नेचर में है, जो ऑलरेडी मैटर्स हैं, जो मैटर्स और आत्मन है, ये डिस्टिंक्ट एंटिटी है। These are two separate entity, ये एक दूसरे से कंबाइंड नहीं है। तो इस कंसेप्ट को भक्ति मूवमेंट में श्री रामानुजाचार्य जी ने कंट्रीब्यूशन किया। आइए अब नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं, law commission to study uniform civil code. अब यूनिफॉर्म सिविल कोड है क्या? एक्चुअली लॉ कमीशन को किरण रिजिजू साहब ने कहा है कि जो लॉ कमीशन को मैंडेट दिया जाएगा वो यूनिफॉर्म सिविल कोड के ऊपर दिया जाने वाला है। तो under the directive principle of state state policy DPSP under article 44 uniform civil code, uniform civil code की बात की गई है। अब ये क्या होता है uniform civil code? Uniform civil code का मतलब इससे है कि चूंकि अपने इंडियन पर्सपेक्टिव में lot of languages, lot of religions, traditions, तो for bringing the, for bringing uniformity, uniformity in customary laws, uniformity in customary laws, जो कि ग्रेजुअल, ग्रेजुअल तरीके से इंडिया की यूनिटी और इंटीग्रिटी में, यूनिटी प्लस इंटीग्रिटी में हेल्प करने वाला है। तो इससे क्या होगा, जो डिफरेंट कस्टमरी लॉज हैं, जो अलग-अलग हिंदुओं के, मुस्लिम्स के, इनके जो कस्टमरी लॉज हैं उनमें एक रूपता आएगी, जिससे समाज में एक रूपता और इंटीग्रिटी, यूनिफॉर्मिटी आने की संभावनाएं बढ़ेंगी। Next topic is villagers resist sanctuary tag for golden langur. अब ये गोल्डन लंगूर क्या है? Golden langur is animal. Golden langur ये मेनली असम, ये मेनली असम और भूटान में केवल पाया जाता है। ये ओनली असम और भूटान में पाया जाता है। इसका स्टेटस क्या है? ये शेड्यूल फर्स्ट, शेड्यूल फर्स्ट का एनिमल है, जो कि under, under the wild life protection act के अंडर संरक्षित किया गया है। इसका आईयूसीएन स्टेटस जो है वो एंडेंजर्ड है, एंडेंजर्ड।
अब ये UPSC एग्जाम के पीटी पर्सपेक्टिव पॉइंट से बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि केवल 25 प्राइमेट्स की ये 25 प्राइमेट्स में से एक है जो कि एंडेंजर्ड, जो कि ग्लोबली लेवल पे एंडेंजर्ड माना जाता है। So thank you so much. Write your comments and share our videos. Happy Basant, happy Basant Panchami to all of you again. Thank you.